ये जर्शी किष्णा दोस्तों मैं अब चली नार्यक ह३ादी में आपका स्वागत कहती हूँ आज हुआंग बनाने जाने हैं मुंधालबड़ी की कड़ी तो आगे शुवात करते हैं पड़ी पड़ानी के लिए हमने लिया है बेसन, एक छोटी कटोरी दही, यह मैंने लिया है डाल पड़ी, भूम डाल पड़ी है यह बाजार में असानी से मिल जाती है एक आलू जिसे मैंने छील कर बारीव काट लिया है अग्डरक हरी मिर्ची पेस्ट, धनिया और नीपू का द्रस, नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर, तो आएए शुरुआत करते हैं कडी बनाने के लिए हम पहले कडी का खोल बना रहे हैं इसके लिए मैंने लिया है बेसर, अब इसमे डालेंके आम दहीं, इसमे डालेंके जहान हल्दी पाउडर, एक चममच धनिया पाउडर, एक चममच नाल्गर, अध्रक हरी मिर्ची पेस्ट अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे सारी चीजों को और अच्छा सा घोल देयार करेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी कर अपर अच्छ इससे घोल बनाएंगे इसमें एक ही чаि आने 울 को रहां अपया ऑब इक शारा बनी ना बानी डालनेतड ही तो नहीं है जाहेंगे यह देखें करी का घूल आपका इस तरही के से उनना थाए अधी अब इसके नेक्स स्टेप पर चलते हैं दाल बड़ी फुन्नी है इसके लिए मैंने एक कढ़ाई गेस पर रखिया है अब हम इसमें डालेंगे एक चमाच घी अब हम इसमें डाली के दाल बड़ी के दाल बड़ी बड़ी चलाने हैं घीम अजपर शेगना है डाल बड़ी हमेरी सिख चुकी है अब हम इनी काले हें अब हम इसमें डालेंगे एक चमच घी और अब हम इसमें डालेंगे कड़ी का भगार लगानी के लिए जीरा एक चमच थोड़ी सी मैंने लॉंग ली हैं तीन-चार लॉंगों को मैंने पीस किया है अब हम इसमें डालेंगे हम और धनिये के दाने लिए और हीम अब हम इसमें डालेंगे कड़ी का पूल यह देखिए हम बहुत धास्तिया है अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए अलू और इसे धीमी आज पर पकने देंगे रस से पंदर मिनेट इसे लगेगा पकने में अब हम इसमें डालेंगे दो चमच मील का रस। अगर आपका धही खटा हो तो आप इसे इसे स्किप्पी कर सकते हैं अब हमें इसे दीनी आज को सिखने देना है और बीच वीच में चलाते रहना है अब हम इसमें टालेंगे डाल बड़ी ये देखिए कड़ी हमारी अच्छे से पक चुकी है अब हम इसमें डालेंगे बड़ा धनिया अब हम इसे एक बूल में निकालेंगे ये देखिए हमारी कड़ी बन का त्यार है अब हम इसे चावे के साथ सब करेंगे आप चाहे तो इसे रोटी के साथ भी सब कर सकते हैं अब हम इस पर रखेंगे तोसी का पत्ता क्योंकि हमारे ठाकुर्ची का भोग बिना तोसी के नहीं लगता अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइन करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें धन्यवाद